नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत। आज का टॉपिक हमारा है चीन की बेल्ट एंड रोड पॉलिसी को टक्कर देने के लिए यूरोपीय संघ ने बनाई निवेश की योजना। आइए इस बारे में हम चर्चा करते हैं, साथ साथ इससे संबंधित अन्य बिंदुओं पर भी प्रकाश डाला जाएगा। चलिए प्रारंभ करते हैं। मैं सत्यनारायण टेलर आप सभी का स्वागत और अभिनंदन करता हूं इस वीडियो ट्यूटोरियल पर। आइए ये बेल्ट एंड रोड पॉलिसी जो है उसके बारे में चर्चा करते हैं। ये बेल्ट एंड रोड पॉलिसी नई सड़कों और बंदरगाहों, रेलवे और पुलों में पैसा लगाकर व्यापार लिंक विकसित करना चीन की विदेश नीति का केंद्र बिंदु रहा है। यूरोपीय संघ के एक वैश्विक निवेश योजना के कारण खुलासा करने वाला है, जिसे व्यापक रूप से चीन की बेल्ट एंड रोड पहल की प्रतिद्वंदी योजना के रूप में देखा जा रहा है। इसे अफ्रीका व अन्य जगहों पर चीनी प्रभाव का मुकाबला करने के लिए पश्चिमी देशों के प्रयासों के हिस्से के रूप में माना जाता है। यूरोपीय संघ की ग्लोब गेटवे पहल यूरोपीय आयोग के अध्यक्ष उर्सुला वॉन डेर लेन ने ग्लोब गेटवे का पहल पेश की गई। एक हालिया रिपोर्ट में बताया गया है कि यूरोपीय संघ ये देख रहा है कि वे सदस्य देशों, वित्तीय संस्थानों, निजी क्षेत्र से प्राप्त किए गए अरब अरबों यूरो का यूरो का लाभ कैसे उठाया जा सकता है। वॉन डेर लेन ने सितंबर माह में अपने स्टेट ऑफ यूनियन भाषण में कहा गया कि हम दुनिया भर में वस्तुओं और लोगों, सेवाओं को जोड़ने वाली गुणवत्ता वाली बुनियादी ढांचे में निवेश करना चाहते हैं। इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि आयोग ने चीन का जिक्र करने से परहेज किया, लेकिन जर्मन मार्शल फंड के वरिष्ठ trans Atlantic fellow and Andrews Small ने कहा कि उक्त पृष्ठभूमि अपरिहार्य है। अगर आपके पास बेल्ट एंड रोड नहीं होता है तो ग्लोब गेटवे मौजूद नहीं होता है। रिपोर्ट में यह बताया गया कि यूरोपीय पक्ष की ओर से पैकेजों को एक साथ रखने और वित्त पोषण तंत्र का पता लगाने का पहला गंभीर प्रयास है। इसलिए चीन से ऋण लेने पर विचार करने वाले देशों के पास एक वैकल्पिक विकल्प मौजूद है। बेल्ट एंड रोड पॉलिसी नई सड़कों, बंदरगाहों, रेलवे और पुलों में पैसा लगाकर व्यापार को लिंक और विकसित करना चीन की विदेश नीति का केंद्र बिंदु रहा है। यूरोपीय संघ की रणनीति रही है कि एशिया, इंडो पैसिफिक, अफ्रीका, यहाँ तक सभी पश्चिमी बाल्कन में निकटतम पड़ोसियों तक पहुंचाई गई है। चीन की बेल्ट एंड रोड पॉलिसी जो है उसमें बेल्ट एंड रोड पॉलिसी का एक उदाहरण जो इस मुद्दे का अनुकूलन है, मॉन्ट्रोगो में एक मोटरवे का चीन द्वारा निर्माण, जिसे बीजिंग नियंत्रित कंपनियों ने वर्ष 2014 में लॉन्च किया गया था। इस योजना में एक ऐसी सड़क बनानी थी जो चीन से होकर गुजरती हो, एड्रियाटिक के पड़ोसी सर्बिया को जोड़ती है। आज ये परियोजना निर्धारित समय से दो साल से अधिक समय से पीछे है। इसकी आसमान छूती लागत वन बिलियन डॉलर से भी अधिक हो गई है। इसने मॉन्ट्रेगो के राष्ट्रीय ऋण के रूप में खतरनाक रूप से वृद्धि कर दी गई है। उक्त पॉलिसी के पक्ष में चीन का यह तर्क रहा है कि संयुक्त परियोजनाओं को लाभ पहुँचाने वाले ऋण प्रदान करते हैं, वे भागीदार देशों की संप्रभुता का सम्मान करता है। लेकिन आलोचकों का यह कहना है कि बीजिंग की संविदात्मक शर्तें मानव श्रम के हनन और पर्यावरण अधिकारों की उपेक्षा करती है। यूरोपीय संघ की रणनीति की पारदर्शिता जो रही है, उसके बारे में बताया गया है। यूरोपीय संघ की रणनीति जून माह में कॉर्नवाल में औद्योगिक शक्ति के रूप शिखर सम्मेलन में विकसित देशों को बेल्ट एंड रोड के विकल्प की पेशकश करने के लिए जी सेवन देशों के आयोजन का एक हिस्सा है। अंतर्राष्ट्रीय भागीदार के लिए यूरोपीय संघ के आयुक्त जुट्टा उर्पिलेने ने ब्लॉक के प्रदर्शन का बचाव करते हुए संवाददाताओं से यह कहा कि वर्ष 2013 और वर्ष 2018 के बीच में यूरोपीय विकास सहायता से चीन की बेल्ट एंड रोड फंडिंग के स्तर से बहुत करीब थी। Thank you so much for watching. Have a great day. जय हिंद, जय भारत।